हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको टमाटो खाना पसंद है तो एक बार इस तरीके से tomato salad बना करके देखिए, ये आपको बहुत पसंद आएगी। ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो इस रेसिपी को कैसे बनाते हैं चलिए देखते हैं। और फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने लिया है छः टमाटर। आप छः, आठ, दस जितना बनाना हो उतना ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम टमाटर को कट करेंगे। तो टमाटर का जो जड़ वाला हिस्सा है उसको हम काट करके निकाल देंगे और टमाटर के हम इस तरीके से मोटे मोटे टुकड़े कर लेंगे। तो मैंने एक टमाटर में तीन टुकड़ा किया है। टमाटर मेरा मीडियम साइज का है। अगर आपका बड़ा टमाटर हो तो आप तीन, चार, पाँच आप अपने पसंद से कर सकते हैं। तो इसी तरीके से मैंने सारे टमाटरों को काट लिया है। अब इसको हम एक थाली में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम ले लेंगे पाँच से छः लहसुन की कलियां और लहसुन को हमें बिल्कुल बारीक काटना है। तो इस तरीके से हम लहसुन को काट लेंगे और बिल्कुल बारीक कर देंगे। इसको हम एक बाउल में रखेंगे। अब हम ले लेंगे हरा धनिया पत्ती। तो धनिया पत्ती को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। तो सबसे पहले इसका जड़ वाला हिस्सा जो है काट करके हम अलग कर देंगे और धनिया पत्ती को हम बिल्कुल बारीक काटेंगे। जितना बारीक हो सके उतना बारीक हम इसको काट लेंगे। तो मैंने धनिया पत्ती को अभी काट लिया है। इसको भी हम बाउल में डालेंगे। जिसमें हमने लहसुन डाला है उसी में हम धनिया पत्ती को भी डालेंगे। अब हम ले लेंगे दो हरी मिर्च। आप दो की जगह पे एक भी ले सकते हैं। और जो हरी मिर्च है उसका हम बीज निकाल देंगे। यहाँ हरी मिर्च मैंने ज़्यादा तीखा वाला लिया है, आप इसकी जगह पे कम तीखा वाला भी ले सकते हैं। बीज निकालने से तीखापन इसका कम हो जाएगा। इसका बीज निकालने के बाद इसको हम बारीक बारीक काट लेंगे। तो ये देखिए मैंने हरी मिर्च को भी काट लिया, इसको भी हम बाउल में डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे हम नमक। तो नमक हम स्वाद के अनुसार डालेंगे। मैं एक छोटी चम्मच डाल रही हूँ और दो चम्मच हम डाल देंगे इसमें चीनी। चीनी से जो टमाटर की खटास है वो बैलेंस हो जाएगा। इसमें हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला और आधा चम्मच डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप ज़्यादा या कम कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे विनेगर। तो तीन चम्मच विनेगर डालेंगे। विनेगर डालने के बाद इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम ले लेंगे एक डब्बा। तो मैंने आइसक्रीम का डब्बा लिया है, आप कोई सा भी डब्बा ले सकते हैं। अब हम डब्बे में टमाटरों को इस तरीके से लगाएंगे। तो टमाटर के स्लाइस को हम सीधे रखते हुए लगाएंगे इस तरीके से। तो ये देखिए मैंने एक लेयर टमाटर का लगा लिया है। अब जो हमने मिश्रण तैयार किया है उसमें से हम आधा मिश्रण टमाटर के ऊपर लगाएंगे।
और कांटे वाली चम्मच से इसको हम फैला लेंगे। तो मैंने इसको अच्छी तरह से फैला लिया है। अब जो बचे हुए टमाटर है उसको भी हम टमाटरों के ऊपर रख के, मतलब दूसरे लेयर में इसको हम लगा लेंगे। और जो हमने आधा मिश्रण बचा के रखा है उसको हम फिर से टमाटर के ऊपर डालेंगे। डालने के बाद फिर से हम चम्मच की मदद से इसको हम फैला लेंगे। तो मैंने अच्छी तरह से फैला लिया है। अब इसका हम ढक्कन लगा करके फ्रिज में आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे। फ्रिज में छोड़ने से क्या होगा, जो हमने मिश्रण टमाटर के ऊपर डाला है उसका टेस्ट जो है अच्छी तरह से टमाटरों पे आ जाएगा और खाने में ये बहुत टेस्टी लगेगा। तो आधे घंटे हो गए हैं। अब आइए डब्बा खोल करके हम आपको दिखाते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे कि टमाटर जो है पहले से गल गया है और मिश्रण का सारा फ्लेवर जो है टमाटरों के अंदर चला गया है। तो अब आप इसको खा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स, आपने टमाटर का सैलेड तो बहुत खाया होगा, एक बार इस तरीके से बना करके देखिए, ये आपको बहुत पसंद आएगी। फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।